नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक नया ipo के बारे में, जो सितंबर में ipo, अ, मतलब खरीदारी का डेट स्टार्ट होगा। तो आज मैं 26 अगस्त में इस, इसको वीडियो बना रहा हूँ। तो इसके ऊपर खरीदारी करने से पहले आपको कुछ चीज़ इस ipo के बारे में जानना होगा, क्योंकि आप ipo खरीदने वाले हैं तो डिटेल्स में इसको स्टडी आप यहाँ पे ले लीजिए और उसके बाद आप, आपको लगे कि ipo अच्छा है तो इसमें ज़रूर खरीदारी करिए। तो ipo का जो नाम है उसके बारे में एक बार आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ipo का जो वेबसाइट है, मैं वेबसाइट में लेके आया हूँ। यहाँ पे देखिए, आ, विजय डायग्नोस्टिक सेंटर, तो टोटली डायग्नोस्टिक सेंटर का, आ, ipo आ रहा है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा है। आपको मैं परफॉर्मेंस के बारे में डिटेल्स में दिखाऊंगा और फ्यूचर के लिए कंपनी कितना, म, अच्छा होगा और ipo में आपको कितना ज़बरदस्त रैली देखने को मिलेगा वो उसके बारे में भी आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो पहले आपको ipo का डिटेल्स में यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए ipo का डिटेल्स आप खुद ही देख सकते हैं। यहाँ पे चित्तारघ डॉट कॉम से आप, आ, खुद ही यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं उसी के साइट से मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आप डिटेल्स में देख लीजिए। यहाँ पे देखिए विजय डायग्नोस्टिक सेंटर जो स्टार्टिंग हुआ था 1981 में, आ, वो भी देखिए, आ, उन्होंने बताया है, मतलब कंपनी बताया Vijay diagnostic centre is one of the fast growing diagnostic, यहाँ पे देखिए क्लिनिक्स, वो भी कहाँ पे है, साउथर्न इंडिया में, मतलब साउथ इंडिया में, आ, विजय डायग्नोस्टिक सेंटर है। देखिए कंपनी, आ, जो काम करते हैं वो भी आप देख लीजिए। The company offered a one stop solution for, यहाँ पे देखिए pathology and radiology testing services, मतलब ज़्यादातर पैथोलॉजी में और रेडियोलॉजी में काम करते हैं। डायग्नोस्टिक सेंटर्स का मतलब है पैथोलॉजी में ज़्यादातर काम होते हैं। और कंपनी का जो, अ, अराउंड 740, अ, यहाँ पे देखिए, राउटन टेस्टेस है और 870 स्पेशलाइजेशन पैथोलॉजी है और 220 बेसिक टेस्ट है और 320 एडवांस यहाँ पे देखिए रेडियोलॉजी टेस्ट है। तो रेडियोलॉजी जो टेस्ट है वो 320 है। तो करीबन देखा जाए बहुत अच्छा खासा बिजनेस कंपनी ने बढ़ाया है, वो भी टू 1981 से स्टार्ट हुआ है। तो करीबन मान के चलिए 40 इयर्स कंपनी चल रहा है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में भी यहाँ पे आपको देखना चाहिए। कंपनी देखिए, यहाँ पे कंपनी बताए कंपनी का जो नेटवर्क है वो 80 डायग्नोस्टिक सेंटर है और 11 रेफरल लैबोरेटरीज है और 13 सिटीज़ एंड और कंट्रीज में, सॉरी सिटीज़ और टाउन्स में यहाँ पे कंपनी बिजनेस कर रहा है। वो भी देखिए Telangana, Andhra Pradesh, national capital region and Kolkata. तो मतलब कोलकाता का मतलब आप वेस्ट बंगाल में, यहाँ पे भी इसका डायग्नोस्टिक सेंटर है। तो 96.2% का रेवेन्यू कंपनी ने ज़्यादातर कमाता है हैदराबाद से, एंड अदर स्टेट से उन्होंने भी अच्छा खासा यहाँ पे रेवेन्यू कमाते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर ये जो रिपोर्ट दिया गया है वो थर्टी फ़र्स्ट मार्च की रिपोर्ट है। आप और भी कुछ चीज़ यहाँ पे देखना हो तो, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो कंपनी का परफॉर्मेंस जो दिखा रहा है बहुत अच्छा है, बहुत तगड़ा है। तो फ्यूचर के लिए भी अच्छा खासा कंपनी बन सकते हैं। और यहाँ पे आ, आप तो देख ही सक देख ही लीजिए जितना सारा मेडिकल सेक्टर है और pharma sorry pharma pharma sector और जितने सारे आ, मतलब डायग्नोस्टिक सेंटर है वो अच्छा खासा रैली दिखा रहा है इस कोरोना के सिचुएशन में। और इस रैली रैली में भी इस Vijaya Diagnostic Centre का IPO भी लॉन्च करने के लिए फैसला लिया गया है। यहाँ पे देखिए कंपनी का जो बिजनेस है वो March thirty first twenty twenty one में Vijaya diagnostic centre laboratories hold national यहाँ पे देखिए जो उन्होंने बोर्ड टेस्टिंग जो क्लिनिक किया है उसके बारे में यहाँ पे बता रहा है। तो कंपनी जो परफॉर्मेंस दिखा रहा है बहुत अच्छा है। यहाँ पे देखिए कंपनी का जो स्ट्रेंथ है वो largest and largest and fastest growing diagnostic chain centre in South India, ये भी अच्छी बात है। और भी कुछ चीज़ यहाँ पे देख लीजिए। तो हाई वेंट यहाँ पे देखिए resale driving high individual customer business है। यहाँ पे all laboratories hold national association मतलब इंडिया बेसिस आपको इसका टेस्ट करने का चांसेस मिलेगा। और बहुत इसका जो प्रमोटर है वो देख, देख सकते हैं यहाँ पे डॉक्टर एस सुरेंद्रनाथ रेड्डी इसका प्रमोटर है। तो उन्होंने इस कंपनी का प्रमोटर है। और यहाँ पे आपको कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स एक बार चेकआउट कर लेना होगा। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, फिर भी आपको डिटेल्स में पहले आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए फाइनेंशियल रिपोर्ट वेबसाइट से ही, कंपनी का वेबसाइट से मैं निकल के आपके सामने पेश किया हूँ। यहाँ पे कंपनी का जो इनकम हुआ है ट्वेंटी, यहाँ पे 2018-19 का है, मैं आपको करंट दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए 2021, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए अब ठीक है। तो यहाँ पे देखिए 2020 में ईयर एंडिंग का और 2021 का ईयर एंडिंग का फाइनेंशियल रिपोर्ट है। कंपनी टोटल रेवेन्यू जनरेट किया था फोर्टी था मतलब थर्टी फोर थाउजेंड यहाँ पे आ, फिगर जो दिया वो लैक्स में दिया गया है, मतलब मान के चलिए थ्री थाउजेंड करोड़ का यहाँ पे कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया है और इस आ, सालों में थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट किया है। टोटल एक्सपेंस के बारे में बात करूँ, कंपनी एक्सपेंस किया है twenty five thousand eight hundred lakhs का और twenty six thousand eight hundred fifty six lakhs का 2021 में एक्सपेंस किया गया है। तो ओवरऑल बात करूँ इनकम और एक्सपेंस माइनस करके जो प्रॉफिट कंपनी ने किया है वो भी इस आ, मतलब जितने सारे टैक्सेस है उस टैक्स को पे करने के बाद यहाँ पे आ, जो इनकम किया है वो एक बार आप देख लीजिए। यहाँ पे टोटल बिफोर यहाँ पे देखिए प्रॉफिट फॉर द ईयर, तो जितने सारे टैक्स है उसको छोड़कर सिक्स थाउजेंड लैक्स का यहाँ पे मतलब प्रॉफिट हुआ था। अभी इस सालों में 8000 लैक्स का प्रॉफिट हुआ है। कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे जनरेट कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। तो यही कंपनी का पॉजिटिव थिंकिंग है और सिर्फ एक साल के नहीं, मैं आपको पिछले साल को भी प्रॉफिट दिखा देता हूँ। पिछले सालों में भी देखिए यहाँ पे रिपोर्ट जो है 18-19 का, वो भी देख लीजिए, थर्टी थ्री थाउजेंड से डायरेक्ट जाम होकर फोर थाउजेंड एट हंड्रेड तक चले आए थे। और उसके बाद जो यहाँ पे 2020-29 का जो रिपोर्ट है इसके बारे में आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे टोटल प्रॉफिट के बारे में देख लीजिए। यहाँ पे देखिए टोटल प्रॉफिट यहाँ पे देखिए four thousand eight hundred ninety one two thousand nineteen में था, अभी 2020 में 6123। आप सिर्फ फिगर देख लीजिए, ये लैक्स में है। तो ओवरऑल बात करूँ year of year basis company धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है, पॉजिटिव में हो रहा है, ये सबसे बड़ी बात है। कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है, फ्यूचर में भी आपको ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। कंपनी खराब नहीं, कंपनी ज़बरदस्त है। फ्यूचर में आपको इस टाइप स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए जरूर सोचना चाहिए, क्योंकि कंपनी का जो देखिए एक साल में अच्छा किया, दूसरे साल में लॉस किया, इस टाइप कंपनी सब दूरी रहेगी। जिस कंपनी धीरे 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 अपट्रेंड में जा रहा है, ग्रोथ अच्छा हो रहा है और फार्मास्यूटिकल के साथ जुड़े हुए हैं और डायग्नोस्टिक सेंटर के साथ जुड़े हुए हैं, तो इस टाइप स्टॉक ज़बरदस्त फ्यूचर में आपको रैली दिखाएगा। तो यहाँ पे देखिए परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको मिलियन में दिया गया है, मतलब कंपनी ने कितना अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट किया, आप वो भी देख सकते हैं। कंपनी के पास एसेट कितना है देखिए 4000, उसके बाद 20 में 4800, अभी 5400, मतलब धीरे धीरे एसेट भी बढ़ रहा है, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है और रेवेन्यू भी बढ़ रहा है। तो धीरे धीरे कंपनी का हर चीज़ धीरे धीरे ग्रोथ होने का देखने को मिल रहा है। तो इस टाइप स्टॉक में आपको जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए और ipo में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप जरूर इस पे ऊपर स्टडी करके इन्वेस्ट जरूर कर सकते हैं। कंपनी खराब नहीं है, ज़बरदस्त कंपनी है। यहाँ पे ipo का डेट देख लीजिए, ओपनिंग डेट है सितंबर, फर्स्ट सितंबर में, क्लोजिंग डेट थर्ड सितंबर होगा। और इशू जो टाइप रहेगा वो आपको फेस वैल्यू एक रुपया में देखने को मिलेगा और प्राइस रेंज जो रहेगा 522 से 531 तक 28 शेयर आपको खरीदारी करना होगा। बीएसई एनएसई दोनों में देखने को मिलेगा। इशू साइज जो रहेगा 53,600 इक्विटी शेयर रहेगा, करीबन 1895 करोड़ का इशू साइज रहेगा। ऑफर पर सेल दिया जा रहा है 1895 करोड़, मतलब टोटली जो इशू साइज रहेगा वही इशू साइज यहाँ पे ऑफर फॉर सेल में दिया जा रहा है। वो भी अच्छा बात है, कंपनी खुद ही प्रमोटर ये शेयर बेचकर खुद के पास पैसा नहीं रखना चाहते, टोटली बिजनेस में ही लगाना चाहते हैं, तो ये भी एक बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है। तो यहाँ पे उसका आपको एक लॉट खरीदने के लिए 28 शेयर खरीदारी करना होगा, 14,868 रुपीज़ आपको पे करना होगा। मैक्सिमम आपको 13 शेयर आपको खरीदारी करना होगा, वो भी three hundred sixty four share one lakh ninety three thousand आपको शेयर खरीद अमाउंट को पे करना होगा। और साथ ही साथ देखिए ओपन डेट जो होगा ipo का फर्स्ट सितंबर और लास्ट थर्ड सितंबर में क्लोज हो जाएगा। बेसिक अलॉटमेंट डेट मतलब अलॉटमेंट हो जाएगा एट सितंबर में। आपको अलॉटमेंट नहीं मिला तो आपका फंड रिटर्न किया जाएगा नाइन सितंबर में। क्रेडिट किया जाएगा, आपको अलॉटमेंट मिल चुका होगा तो आपको क्रेडिट किया जाएगा आपका डीमेट अकाउंट में थर्टीन सितंबर में। ipo का मतलब लिस्टिंग का जो डेट रहेगा वो फोर्टीन सितंबर। तो पूरा डिटेल्स में आपको सामने में स्टडी किया हो। कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी खराब नहीं है, ज़बरदस्त कंपनी है। इसके ऊपर आप ipo जरूर जरूर खरीदारी कर सकते हैं। आ, फिर भी फिर भी देखिए मैं एजुकेशन पर्पज़ में आपको बता रहा हूँ, आप इसके ऊपर स्टडी करिए, खुद आपको पता चल जाएगा। तो पिछले जितने सारे ipo आए थे उसके बारे में आप देखेंगे, जिसका जिस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है वो कंपनी अच्छा खासा रैली आपको दिखाएगा, जरूर दिखाएगा। तो आप इसके ऊपर ipo का खरीदारी के लिए तैयार रहना और अच्छा खासा ipo है। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर भी करिए और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी करके रखिए। तो मिलते हैं अगले स्टॉक अगले न्यूज़ लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।